नमस्कार भाई, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो भाई जैसा कि आप लोगों को पता है कि SSC CPO के जो एग्ज़ाम है वो ख़त्म हो गए हैं। तीन दिन आपके एग्ज़ाम चले थे, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। अब आपके एग्ज़ाम ख़त्म हो गए हैं तो अब सबको इंतज़ार है आंसर की। तो इसी टॉपिक पर मैं आपसे बात करूंगा कि SSC CPO की आंसर की कब तक आएगी, फाइनल डेट मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद आपको कहीं भी जाकर कुछ भी भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलो भाई शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। छोटी सी वीडियो होने वाली है, ज़्यादा बड़ी वीडियो रखूँगा नहीं ताकि सबका टाइम वेस्ट ना हो। सीधी सिंपल सी बात मैं आपको बता दूं कि भाई आपका आंसर की जो है, आंसर की जो है वो कब तक आएगी। तो भाई आपके पेपर चले हैं सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस जून, और एसएससी के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उसके तीसरे दिन लिंक एक्टिवेट हो जाता है और चौथे दिन आपकी आंसर किया जाती है, ठीक है। तो अगर हम इससे तीसरे दिन चलें तो एक तीस एक दो, तो भाई जो डेट निकल के आई वो है दो जुलाई। दो जुलाई को आपका लिंक जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा और तीन जुलाई को आपकी आंसर की खुल जाएगी। तो भाई ये मैंने आपको सिंपल सीधी सी डेट बता दी है। दो जुलाई को, आज एक जुलाई है, कल आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। लिंक एक्टिवेट होने के बाद हो सकता है कल शाम तक ही खुल जाए, नहीं वरना, वरना परसों तो आपकी हंड्रेड परसेंट खुल ही जाएगी, इसमें कोई चिंता वाली बात है नहीं। तो भाई बस एक दिन का इंतज़ार और है, एक दिन का इंतज़ार कर लो, फिर आपको पता चल जाएगा आपके कितने क्या रॉ मार्क्स बन रहे हैं, फिर उसी हिसाब से आप अपने फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर सकते हो बिल्कुल। और अगर आपके किसी भी कैटेगरी से अगर आप मेल हो, आपके एक सौ पंद्रह बीस नंबर बन रहे हैं, तो भाई बिल्कुल फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना, आपका नाम बिल्कुल आएगा, ठीक। और मेल में अगर आप किसी भी फीमेल में अगर आप किसी भी कैटेगरी से हैं, आपके एक सौ पच्चीस के आसपास नंबर बन रहे हैं, तो भाई फीमेल अपनी फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना, आपका नंबर आएगा, क्योंकि इसमें फीमेल की कट ऑफ ज़्यादा जाती है मेल से। टीयर वन की फाइनल रिजल्ट कम हो जाती है, पर हाँ टीयर वन की ज़्यादा जाती है क्योंकि वैकेंसीज कम होती हैं फीमेल की। तो भाई बस इतना ही बताना था मुझे इस वीडियो में आपको। आपको बस ये बताना था कि हर जगह जाके भटकने की ज़रूरत नहीं है। दो जुलाई को आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और हो सकता है कल शाम तक ही आपको पता चल जाए, नहीं तो परसों आपकी आंसर की हंड्रेड परसेंट खुल जाएगी। बस भाई राम राम, बस जय हिंद। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना।